ये देखिए, ऐसा करके बहुत ही अच्छा से स्प्रे करेंगे। चारों साइड से, पत्ते के ऊपर से, पत्ते के नीचे से आपको स्प्रे करना है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा रोज फ्लावर प्लांट में अगर spider mites लगते हैं, आप कैसे जान पाएंगे कि आपके फ्लावर प्लांट में spider mites लगा है और इसका ट्रीटमेंट आप कैसे कर पाएंगे। मेरे रोज फ्लावर प्लांट में बहुत ज़्यादा spider mites लगा है, mites लगा है। आपके प्लांट में वाइट कलर के spider mites लग सकते हैं और आपके प्लांट में रेड कलर के भी spider mites लग सकते हैं। रेड और वाइट दोनों ही कलर की mites होते हैं, तो दोनों प्रकार के mites अगर लगेंगे तो आप कैसे पहचान कर पाएंगे कि आपकी फ्लावर प्लांट में mites लगा है। कोई भी कलर की mites हो, नो प्रॉब्लम, ट्रीटमेंट सेम होंगे। देखिए मेरे फ्लावर प्लांट की ये जो लीफ है, देखिए येलो होता जा रहा है। It means काफ़ी लंबी समय से ही mites की शिकार है मेरे फ्लावर प्लांट। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये जानकारी देता हूँ, ये जो फ्लावर प्लांट है इसका आईडी क्या है और फ्लावर कैसे खिलते हैं। ये फ्लावर प्लांट की आईडी है फ्लामबॉयंट, मिनिएचर बटन रोज है। बहुत ज़्यादा फ्लावर खिलते हैं। देखिए झुक्के की झुक्के में फ्लावर, अभी भी कुछ फ्लावर है और इससे पहले और भी फ्लावर खिल चुके हैं, कुछ ड्राई हो चुके हैं, कुछ ओल्ड हो चुके हैं। 10 इंच की एक प्लास्टिक की पॉट में सॉइल मीडिया में लगा हुआ है। देखिए सॉइल मीडिया है। फ्लावर प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छा है। इन केस अगर आपके फ्लावर प्लांट में mites लगता है और आप अगर इसका ट्रीटमेंट सही नहीं दे पाएंगे तो हो सकते हैं आपकी फ्लावर प्लांट धीरे धीरे मर जाए, ऐसा संभवतः हो सकता है। इसलिए आपको ट्रीटमेंट तो ज़रूर देना है। पूरा ट्रीटमेंट हम करेंगे, इसमें क्या स्प्रे करना है, कहाँ रखना है, सब कुछ एक ही वीडियो में शेयर किया जाएगा। काइंडली आप लोग पेशेंस रख के पूरा वीडियो देखिएगा। सबसे पहले मैं कुछ सिम्टम्स दिखाता हूँ। ये देखिए आपकी फ्लावर प्लांट की लीफ भी कभी-कभी ऐसा देखने में आते हैं कि ये जो पत्ते हैं, पत्ते की कलर किसी ने ओरा दिए हैं, ये धीरे-धीरे करके कम होते जा रहा है। इस टाइम आपको लगता है कि आपके फ्लावर प्लांट के जो पत्ते हैं, पत्ते की कलर क्यों ज-, खत्म हो रहा है। इस टाइम आपको फ्लावर प्लांट की जो पत्ते हैं, पत्ते के नीचे देखना है, नीचे, ऊपर तो mites नहीं लगते, ये नीचे mites लगते हैं। देखिए यहाँ पर mites लगते हैं।
बहुत अच्छा से देखिए, मैं दूसरा एक लीफ जूम करके आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। स्क्रीन के ऊपर आप लोग देख पा रहे हैं कि mites लगने से कैसा देखने में आता है। तो काइंडली आप लोग क्या करेंगे, एक फोटो लेंगे। ऐसे अगर समझ में नहीं आता, ये अगर पलटा दिए और इसके बाद भी आपको अगर समझ में नहीं आता तो एक क्लियर फोटो खींचिए। फोटो खींचने के बाद आप जूम कीजिए। जूम करने के बाद आपको समझ में आएंगे नीचे mites लगा हुआ है, बहुत ही छोटे-छोटे, खाली आंखों में बहुत अच्छे से समझ में नहीं आता, लेकिन ये जो सिम्टम्स है, ये सिम्टम्स है कि आपकी फ्लावर प्लांट में mites लगा है और बहुत ज़्यादा लगा है। मेरे फ्लावर प्लांट में हर साल लगते हैं। ये जो मिनिएचर बटन रोज है इसमें हर साल लगते हैं। मेरे पास दो प्लांट और है, एक सिंडर में है और एक सॉइल में है। ज़बरदस्त लगते हैं, लेकिन फिर सही भी हो जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमको इसमें ट्रीटमेंट करना है। ट्रीटमेंट से पहले अभी आप लोग समझ गए होंगे कि mites लगने से आपकी फ्लावर प्लांट की लीफ देख के ही आप समझ जाओगे आपकी फ्लावर प्लांट में mites लगा है। घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। देखिए बहुत ज़्यादा लगा है, पूरे प्लांट में लगा है। हम क्या करेंगे, दवाई स्प्रे करने से पहले इसमें हमको पानी डालना है। देखिए इसमें पानी की कमी है अभी। सबसे पहले मैं पानी डाल देता हूँ। ये देखिए मैं पानी लेकर आया है, कुछ पानी इसमें हम डाल देंगे। यानी कि हमारी जो पॉट है, पॉट की सॉइल मॉइस्ट होना चाहिए। हमने आधा लीटर पानी डाल दिया अभी, अभी और नहीं डालेंगे। ये हमने पानी डाल दिए है। देखिए इसके बाद सबसे अच्छा जो इंसेक्टिसाइड miticide होगा, वो miticide मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ। कैसे आप लोग यूज करेंगे, डोज क्या होगा, कब कब यूज करना है, सब कुछ मैं आप लोगों को शेयर कर देता हूँ। एक स्प्रेयर बॉटल में हमने एक लीटर पानी लिए है। देखिए एक लीटर की एक बॉटल है और एक लीटर पानी लिए है। और इसके साथ हमको लेना है Oberon. मैं हमेशा वीडियो में आप लोगों को अपडेट देते रहता हूँ। Oberon बायर कंपनी का है, लेकिन Oberon कुछ कॉस्टली जरूर है, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट अच्छा है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, इसलिए मैं Oberon यूज करता हूँ और आप लोगों को भी सजेस्ट करता हूँ। इन केस अगर आपके पास Oberon नहीं है, आप ओमाइट यूज कर सकते हैं one M L per litre water हफ्ते में एक बार। चलिए Oberon और इसके साथ क्या लेंगे, मेरे पास है देखिए wespa 80, ये एक स्प्रेडर है, स्प्रेडर सिलिकॉन बेस्ड एक स्प्रेडर है। मुझे ये मिल जाते हैं आसानी से तो मैं ले लेता हूँ, यही मैं यूज करता हूँ। जरूर नहीं है आपको वेस्पा यूज करना है, आपको एक silicon based spreader हमेशा यूज करना है। एक लीटर पानी में हम Oberon लेंगे वन एम एल। ये देखिए इसका ढक्कन हमने खोल लिए है और एक सिरिंज की हेल्प से हम ले लेंगे इसमें से। ये देखिए खाली सिरिंज है और इसमें से हमको लेना है वन एम एल।
इसकी थिकनेस कुछ ज़्यादा होते हैं, आप ड्रॉपर से भी ले सकते हो, आप ड्रॉपर यूज कर सकते हैं। इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, जब आप सिरिंज से लेंगे, ये है वन एम एल, ये टू एम एल हो चुके हैं, तो हमको वन एम एल ही लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना। काइंडली आप लोग सिरिंज अगर यूज करेंगे तो नीडल आपके हाथ में ना लगे, इस बात को ध्यान रखिएगा आप। मैं थोड़ा सा और कम कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने कम कर लिया और वन एम एल हो चुके हैं। ये one two three four five, ये फाइव है, ऐसा करके ये दस एम एल का, बारह एम एल का सिरिंज है, तो हमने वन एम एल लिए हैं। और एक लीटर जो हमने पानी लिए थे, ये देखिए ये पानी में हम मिला देंगे, यहाँ से, यहाँ से हम पुश कर देंगे। ये देखिए मैंने डाल दिए हैं और जो पानी की कलर है धीरे धीरे करके चेंज होना चालू हो जाएंगे। और इसके बाद ये जो सिरिंज है, सिरिंज को अच्छा से वॉश कर लेंगे। देखिए मैंने वॉश कर लिया और थोड़ा सा वॉश कर लेंगे। पानी का कलर धीरे धीरे करके चेंज हो चुके हैं। इसके बाद हमको लेना है देखिए wespa 80, यानी कि सिलिकॉन बेस्ड एक स्प्रेडर। ये स्प्रेडर खत्म होने वाला है और भी स्प्रेडर हमको लेना है। आधा एम एल, आधा एम एल लेना है ओनली, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। ये आधा एम एल हमने ले लिए है, देखिए ये देखिए आधा एम एल। और क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे आधा एम एल। ये हमने डाल दिए, देखिए आधा एम एल हमने मिला दिए। इसके बाद हम बटल को बंद कर लेंगे, बहुत अच्छा से बंद कर लीजिए। ये देखिए इसको बंद कर लेते हैं। बंद हो चुके हैं। बंद होने के बाद अच्छे से हमको हवा भर लेना है। हवा भरने के बाद इसको बहुत अच्छे से सेक कर लेंगे हम, देखिए, ताकि जो भी चीज़ हमने डाले हैं अच्छा से मिक्स हो जाए। देखिए सेक कर लिए हैं और कलर देखिए चेंज हो चुके हैं। इसके बाद हमको स्प्रे करना है। चलिए अब स्प्रे करके दिखाते हैं कैसे स्प्रे करना है। ये देखिए ऐसा करके बहुत ही अच्छा से स्प्रे करेंगे, चारों साइड से, पत्ते के ऊपर से, पत्ते के नीचे से आपको स्प्रे करना है।
ऐसे करके पत्ते के नीचे से भी आपको स्प्रे करना है, क्योंकि mites नीचे लगा है तो नीचे भी लगना चाहिए है। ऐसे करके हम स्प्रे करेंगे। और एक बात है, जैसे कि आपके पास Oberon है, इनकेस अगर Oberon है तो Oberon एक ऐसा मेडिसिन है, पत्ते के ऊपर भी आप अगर स्प्रे करते हो तो ये बहुत ही आसानी से पत्ते के अंदर जाके वो नीचे तक पहुंचते हैं। और हमारी फ्लावर प्लांट की जितने पत्ते हैं उसके स्टोमाटा होता है, स्टोमाटा के अंदर से अंदर जाते हैं और अंदर जाने के बाद लीफ के नीचे तक पहुंचा देते हैं मेडिसिन को, और हमको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसीलिए मैं यूज करता हूँ हमेशा Oberon. बहुत ज़्यादा अगर आपके फ्लावर प्लांट में अटैक होगा, आज एक बार one M L per litre water spray करेंगे, ठीक चार दिन बाद एक बार सेकंड स्प्रे करेंगे, सेकंड स्प्रे की सात दिन बाद एक बार फिर से मैं स्प्रे करूंगा, इसके बाद फिर सात दिन बाद एक बार स्प्रे करेंगे। मतलब आपको चार स्प्रे जरूर करना है, तब आपकी फ्लावर प्लांट से mites चला जाएगा, लेकिन लीफ का जो निशान है निशान नहीं जाएगा। इन्फेक्टेड लीफ धीरे धीरे करके येलो होंगे, पीला हो जाएगा और आपके फ्लावर प्लांट से वो लीफ झड़ जाएगा। जैसे कि मेरे फ्लावर प्लांट में आप लोग देख पा रहे हैं लीफ पीले हो चुके हैं, येलो हो चुके हैं, ये सब लीफ बिल्कुल झड़ जाएंगे, ये लीफ नहीं रहेगा। ऐसे ही करके आप आपकी फ्लावर प्लांट से mites से छुटकारा पा सकते हैं। अभी वेदर चेंजिंग हो रहा है, इस टाइम आपकी गार्डन में mites लगेंगे। आप अगर सात से लेके दस दिन के बीच में कंटिन्यू एक बार Oberon वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करते रहेंगे, अगर mites लगा है या नहीं लगा है तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर नहीं भी लगा है तब भी अच्छा रिजल्ट मिलेंगे, आपकी फ्लावर प्लांट में mites नहीं लगेगा। अभी मैं सात से लेके दस दिन के बीच में एक बार Oberon मेरा ओवरऑल गार्डन में स्प्रे करना स्टार्ट कर दिया है और आप लोगों को भी मैं जानकारी दे दिया है। अगर आप लोग चाहते हो तो आप जरूर स्प्रे करें। दोस्तों, इस प्लांट को आप लोग काइंडली अदर प्लांट से थोड़ा सा दूर रखने की कोशिश कीजिएगा ताकि इसकी बीमारी दूसरे प्लांट में ना फैले। सेकंड, आप अगर पानी की शॉवरिंग करते हैं आपकी रोज फ्लावर प्लांट में और पत्ते के नीचे से शॉवरिंग करते हैं तब mites कम से कम लगते हैं। लेकिन मैं तो शॉवरिंग करता ही करता हूँ, कम से कम दो बार शॉवरिंग करता हूँ, इसके बाद भी मेरे फ्लावर प्लांट में mites लगते हैं। आप लोग शॉवरिंग करें, ठंडे पानी की स्प्रे करें, शॉवरिंग करें पत्ते के नीचे, तब कम से कम mites लगते हैं या ठंडे पानी से mites खत्म भी हो जाते हैं, अगर नहीं भी मरते तो चले जाते हैं।
दोस्तों उम्मीद करूंगा आप लोगों को समझ में आया होगा कि माइट से आप लोग कैसे छुटकारा पा सकते हैं। आज ये फ्लावर प्लांट के ऊपर सवारिंग नहीं करेंगे और ये काम एक्चुअली मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मॉर्निंग में किया है। ये काम आप शाम को पाँच बजे तक करें। अभी शाम को पाँच बजे अगर ज़्यादा धूप रहेगा तो साढ़े साढ़े पाँच बजे करें। जिस टाइम आधा पौन घंटा की धूप और रहेंगे उस टाइम आप यह स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक नंबर। दूसरे नंबर, हम स्प्रे करने के बाद उस दिन ये फ्लावर प्लांट को सवारिंग नहीं करेंगे, फर्टिलाइजर भी नहीं देंगे। नेक्स्ट डे आप सवारिंग जरूर करें, मॉर्निंग में सवारिंग करें, दोपहर में करें, नो प्रॉब्लम, कुछ नहीं होगा। इस बात को भी ध्यान रखना है। फर्टिलाइजर नेक्स्ट डे आप दे सकते हैं और सेम डे और कोई भी फॉलियर स्प्रे नहीं करना है। उम्मीद करूंगा आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया, पूरा जानकारी प्राप्त हुआ होगा। कोई भी क्वेरी है दोस्तों आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कर सकते हो, आप लोगों को पूरा कमेंट्स के आंसरिंग किया जाएगा। लास्ट में जाते जाते और एक बात मैं बता देता हूँ, एक लीटर पानी में हमने Oberon वन एम एल मिक्स किए थे। कभी-कभी कोई-कोई दोस्त बोलते हैं कि सर हमको पूरा स्प्रे करना है क्या? ये देखिए एक प्लांट में जितना जरूरत है उतना ही स्प्रे करेंगे, इससे ज़्यादा स्प्रे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जितना जरूरत था प्लांट के ऊपर स्प्रे करने के लिए जितना रिक्वायर था उतना ही स्प्रे करना, इससे ज़्यादा स्प्रे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। पेशेंस रख के पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।